नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक को लेकर, यानी धरतीपुत्र किसान सीरीज में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, विषम आकृति के खेत का क्षेत्रफल कैसे निकालें बीघा बिस्वा में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको आकृति दिख रही होगी। अगर इस आकृति का खेत है तो इसका क्षेत्रफल आप कैसे निकालेंगे, हम आपको यहाँ पे पूरे डिटेल के साथ बताने वाले हैं। साथ ही साथ क्षेत्रफल को बीघा और बिस्वा में भी कन्वर्ट करेंगे, hectare में कन्वर्ट करेंगे, एकड़ में भी कन्वर्ट करेंगे। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर बात करें विषमबाहु त्रिभुजाकार खेत है तो इसका आप क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे और दो भागों में इसको अगर बांटना हो तो कैसे बांटेंगे, इस पर हमने पूरे डिटेल के साथ बताया है। आप इसको जाके जरूर देखिएगा, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। साथ ही समलंब चतुर्भुज के आकार का खेत है और इसका बंटवारा करना हो दो बराबर या चार बराबर भागों में तो कैसे करें, इस पर भी हमने वीडियो बना रखा है। आपको ये मिलेगा प्लेलिस्ट में, जाके वहाँ से देख सकते हैं। अदरवाइज अगर आपके कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उस पर हम आपको वीडियो प्रोवाइड जरूर करेंगे। तो विषम आकृति के खेत का क्षेत्रफल जो कि बीघा बिस्वा में अगर निकालना हो तो जैसा कि ये स्क्रीन आपको पे दिख रही होगी, ये खेत है। अगर इस आकार का खेत है तो इसका अगर आपको क्षेत्रफल निकालना है तो कैसे निकालेंगे, यहाँ पे हम आपको पूरे डिटेल के साथ बताने वाले हैं। अगर वीडियो ये पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप पूरा देखेंगे तो निश्चित रूप से ये कहूँगा कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो अगर ये त्रिभुजाकार खेत को अगर बराबर भाग में बांट दें, इसको दो भागों में बांटें तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम बांट सकते हैं खेत को। एक त्रिभुज ये हो जाएगा और दूसरा त्रिभुज ये हो जाएगा। दोनों का क्षेत्रफल हम अगर निकाल लें और जोड़ दें तो यहाँ पे पूरे आकृति का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो देखिए जैसे कि अगर इस आकृति का टोटल खेत है, ठीक है, तो यहाँ से इस वाले और इस वाले पॉइंट तक का अगर हम देखें तो यहाँ पे नामकरण हम अगर कर देते हैं तो देखिए त्रिभुज ए बी सी आपको दिख रहा होगा, ए ये है बी और यहाँ पे है सी। बी और सी की लंबाई यहाँ पे कितना है, हमने एक डोरी से या फीट या मीटर से हमने नाप रखा है, फीते से नाप रखा है। तो यहाँ से सी से और बी तक की दूरी जो हमने नापा तो यहाँ पे लंबाई ये निकल के आई पंचानवे मीटर, ठीक है, पंचानवे मीटर है। ये उदाहरण तौर पर हम आपको बता रहे हैं। आपके अगर ऐसा डाटा मिलता है, मैच करता है इस आकृति का, तो आप आसानी से इस प्रकार से क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दो भागों में हमने बांटा है, ये त्रिभुज को दो बराबर भागों में बांट दिया है, इस पूरी आकृति को दो त्रिभुजों में बांट दिया है। तो यहाँ पहले अगर हम बात करें ए बी सी की बात करें तो यहाँ से सी से और बी के बीच की दूरी कितनी है, पंचानवे मीटर। वहीं पे एक बात और ध्यान रखना है कि यहाँ ए पॉइंट से और बी सी पर कोई लंबवत एक रेखा खींचना है। लंबवत का मतलब होता है कि 90 का एंगल, यानी बी सी पे ये 90 का कोण बनाए, सीधे खींचना है बस डोरी से। अब इसमें फीटर अगर आप फुट से नाप रहे हैं या मीटर से नाप रहे हैं तो यहाँ पे आप सीधे लंबाई नाप लीजिएगा ये वाली, और यहाँ पे देखिएगा कि कितना आ रही है, ये छप्पन आ रही है। अब ये एक त्रिभुज हो गया। अब इस वाले भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे, साथ ही साथ अगर दूसरे भाग की बात करें तो यहाँ डी ई एफ है, ठीक है, ये त्रिभुज बन रहा है। अब यहाँ पे अगर देखें तो एफ और डी के बीच की दूरी कितनी है, यहाँ से यहाँ तक 105 मीटर, 105 मीटर है। डोरी से आप नाप लीजिएगा खेत को मी-, मीटर में, आप आसानी से इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। यहाँ ई से अगर यहाँ पे लंबवत देखें तो यहाँ पे 90 एंगल बनना चाहिए, ये ध्यान रखना है आपको। और यहाँ पे कितना है, चौंसठ मीटर आया है। तो पहले भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे, दूसरे भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे और दोनों को हम जोड़ देंगे तो पूरी आकृति का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो चलते हैं, निकालते हैं इनका क्षेत्रफल किस प्रकार से निकलेगा, आइए देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर बात करें सबसे पहले तो त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, यहाँ पे आधार, आधार क्या होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुणित ऊंचाई बटे दो, यानी आधार जिस पर वो पूरा त्रिभुज बना हुआ है और दूसरा आपका ऊंचाई कितनी है। तो आधार हम त्रिभुज एबीसी की बात करते हैं तो सी और बी की लंबाई कितनी है, पंचानवे मीटर, तो इसको हमने आधार मान लिया है पंचानवे मीटर। ऊंचाई कितनी है, छप्पन मीटर, तो इसको हमने आधार की जगह रख दिया है पंचानवे और यहाँ पे ऊंचाई की जगह छप्पन, दोनों का गुणा करके दो से हमने भाग कर दिया है। दोनों का क्या किया है, इस दोनों का गुणा किया है, दो से भाग किया है, तो ये टोटल क्षेत्रफल जो निकल के आया एक त्रिभुजाकार एबीसी का 2660 वर्ग मीटर आ गया। यानी पहले वाले का क्षेत्रफल इस वाले का क्षेत्रफल कितना निकल के आया, 2660 वर्ग मीटर पहले वाले का क्षेत्रफल। अब इसी प्रकार हम दूसरे वाले का भी निकाल लेते हैं और दूसरे वाले का क्षेत्रफल निकाल के दोनों को हम जोड़ देंगे। तो चलते हैं, देखते हैं त्रिभुज डी ई एफ। अब देखिए त्रिभुज डी ई एफ कहाँ पे है, ये है डी, ये है ई, ये है एफ। त्रिभुज डी ई का क्षेत्रफल बराबर क्या आपका आएगा, जो कि इसका देखें तो आधार कितना है 105 है और ऊंचाई है चौंसठ है। तो देखिए आधार कितना है, यहाँ से लेके और यहाँ तक की लंबाई कितनी है 105 मीटर और ऊंचाई कितनी है चौंसठ। इन दोनों का गुणा करके दो से हम भाग कर देंगे। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल आधार गुणित ऊंचाई होता है बटे दो। तो आधार की वैल्यू कितनी है 105 और ऊंचाई चौंसठ है बटे दो कर दिया। तो इन दोनों का गुणा करके दोनों से हम भाग कर देंगे तो यहाँ पे 3360 वर्ग मीटर कुल क्षेत्रफल निकल के आ गया। अब इन दोनों क्षेत्रफलों को हमें निकाल देना है, यानी तैंतीस सौ साठ, तैंतीस सौ, तैंतीस सौ साठ, इसका वैल्यू कितनी आई तैंतीस सौ साठ। अब दोनों को जोड़ देंगे, दोनों का जोड़ देंगे तो ये कुल आकृति का ये जो है क्षेत्रफल निकल जाएगा।
तो क्या किया है हमने, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, त्रिभुज डीईएफ का क्षेत्रफल जो कि निकला था, दोनों को हमने जोड़ दिया तो ये आया छः हज़ार बीस वर्ग मीटर। तो टोटल वर्ग मीटर में आपका कितना क्षेत्रफल आ गया, छः हज़ार बीस वर्ग मीटर। अब इस खेत को अगर आप हेक्टेयर में चेंज करना चाहते हैं तो ek hectare की वैल्यू जो होती है वो दस हज़ार वर्ग मीटर के बराबर होती है, ठीक है, स्क्वायर मीटर के बराबर होती है। अब सिंपली आपको कुछ नहीं करना था, सिंपली जो भी डाटा निकल के आया है उसमें दस हज़ार से भाग कर देना है, ठीक है। तो यानी जब आप इसमें बीस साठ बीस में आप भाग करेंगे दस हज़ार से, ठीक है, तो ये दशमलव आपका एक जीरो से एक जीरो काट देगा, तीन जीरो आपके लगे हुए हैं, इसका मतलब दशमलव बाएं तरफ जाएगा और ये जो डाटा निकलेगा वो आपका कितना निकलेगा, वो आपका निकलेगा जीरो दशमलव छः जीरो दो हेक्टेयर। यानी आप यहाँ से लिख सकते हैं कितना निकलेगा, ये वैल्यू निकलेगी आपको जीरो पॉइंट सिक्स जीरो टू, ठीक है, ये हेक्टेयर में निकल जाएगी। अब इसको बीघा में अगर निकालना है तो कैसे निकालेंगे, यहाँ पे देख लीजिए कुल क्षेत्रफल आपका छः हज़ार बीस आया है। एक बीघा की वैल्यू उत्तर प्रदेश में पच्चीस सौ उनतीस वर्ग मीटर होती है। तो एक वर्ग मीटर का कितना निकलेगा, ये भाग हो जाएगा इसमें, यानी जो भी डाटा क्षेत्रफल में आया है उसमें पच्चीस सौ उनतीस से भाग कर देंगे तो ये बीघे में निकल के आएगा, जो कि आपका बीघे में वैल्यू जो निकल के आई है दो दशमलव अड़तीस जीरो अड़तीस, ये डाटा और आगे तक दशमलव की वैल्यू तक गया है, तो इसमें सिंपली आप इसको बिस्वा में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दो बीघे से ज़्यादा है, तीन बीघे से कम है, तो एक बीघा बराबर आपका बीस बिस्वा होता है। तो सिंपली आप जीरो दशमलव अड़तीस जी अड़तीस अड़तीस जीरो अड़तीस में आप सात यानी बीस का गुणा करेंगे तो ये आपका सात दशमलव छः जीरो और अंक तक जाएगा, दो ही अंक तक ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, यानी सात बिस्वा से ज़्यादा ज़मीन है। अब धूर में भी कन्वर्ट करेंगे तो छः दूनी बारह, यानी बारह धूर आ जाएगा। तो टोटल आपका कितना हो जाएगा, दो बीघा सात बिस्वा और आपका बारह धूर, ये वैल्यू टोटल खेत का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। अब इसको आप एकड़ में भी चेंज कर सकते हो, जैसा कि आपको पता है कि हेक्टेयर में आपका डाटा ये है जीरो दशमलव साठ दो हेक्टेयर। तो अब ek hectare की वैल्यू कितना होती है, यह होती है दो दशमलव चार सात एक एकड़। तो इस वैल्यू में यानी साठ दो में यानी जीरो दशमलव साठ दो में आपका क्या करना है, दो दशमलव चार सात एक से गुणा कर देंगे तो ये आपका हेक्टेयर में भी चेंज हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, नमस्कार।